मतलब इनाजिक के अंदर आपने ऐसा क्या देख लिया था कि आपने डिसीजन लिया कि नहीं आ रहे हैं यह कुछ है यह कुछ है सर थोड़ा इसके उपर आराम से आप इसका जवाब दो क्योंकि सब लोग वेट कर रहे हैं आपको हिरानी होगी जानकर कि शायद पिछले एक साल के दोरान सबसे ज़दा इसी सवाल का जवाब मैंने दिया है कि इंडियन माइंड सेट में आउट अफ दि इंडियन हिस्ट्री लोगों को डिरेक्ट सेलिंग के प्रती बहुत सारी गलत फैमिया है और गलत फैमिया ऐसी ही खड़ी नहीं हुई है बुरे एक्सपीरियंस की वज़से खड़ी हुई है तो अब यह जो पास्ट के बुरे एक्सपीरियंस है एक्स वाई जी जिनके जहाँ जहाँ थे उस वज़े से कुछ ऐसी गलत फहिम है कि जैसे आदमे डिरेक्ट सेलिंग का नाम सुनता है या नेट्वोकिंग जैसा कुछ सुनता है अरे नहीं यार इसमें नहीं पढ़ना है अरे नहीं यार कुछ नहीं मिलेगा अरे बाद में दिक्कत होगी यार नाव ये सारी जो belief systems है तो being a trainer मैंने जब बहुत सारे direct selling companies को trainings दिये है तो मैं आपको अपने experience से कुछ अलग बताता हूँ जो शायद मैंने इस से पहले पता निक अगर किसी के साथ ये share भी किया है क्योंकि इसका जवाब मैं बहुत जगाओ उपर दिया कि मैंने energy को क्यों चुना है बट मैं आज कुछ अलग कहना चाहता हूँ देखिए कोई भी company के पास जब एक अच्छी product या service है ठीक है अब ये थोड़ा entrepreneur business mind से सुनना है तो जब कोई अच्छी product या service होती है तो product बनाना एक process होता है product development production एक process होता है और दूसरा उस product को customer तक पहुचाना वो एक totally दूसरा process है और मैं यह बता दू आपको कि पैसा product में नहीं है पैसा उसके sales में है sales के बिना कोई product का कितना भी दम हो कितनी भी quality हो कोई फर्की नहीं पढ़ने वाला it does not matter अगर वो storehouse में पढ़ा रहेगा तो ठीक है company grow करेगे जब sales होगा अब जब sales की बात आती है तो sales is nothing but a distribution model कि भई company से कोई चीज final user तक यानि की customer तक कैसे पहुचेगी अब जब हम बात कर रहे हैं यहाँ पर कि भी final user तक product को पहुचाना है distribute करवाना है तो there are different models of distribution there are different models of sales आजकल एक नया model market में आया है सबने देखा होगा directly सीधा e-commerce सीधा online page दिना product बनाया सीधा आप online से खरीच सकते हैं यह कि यह model होता है दूसरा model होता है कि जो आप dealer, distributor, retailer उस model में जा सकते हो जिसमें wholesaler होता है फिर एक distributor होता है फिर एक retailer होता है वो एक दूसरा model होता है तो इस तरह से there are n number of models जो available है जिसमें से एक model जिसमें से एक model है जो है direct selling का model यानि कि जब एक product बना तो average product आपको भी पता है कि जिस price पे बनता है और जिस price पे customer तक पहुँचता है उसमें gap available है और वो gap कहीं न कहीं तो utilize हो रहा है चाहे marketing में हो रहा है advertisement में हो रहा है dealer, distributor, wholesaler में हो रहा है कहीं तो utilize हो रहा है तो direct selling का model बहुत simple है हम सब जब समझते हैं इसको और वो क्या है कि अभी company ने manufacture किया product और जो वो gap available था वो gap उसने अपने ही team के अंदर distribute करवा दिया जिससे हम independent distributors कहते है ठीक है, अब इतना अगर concept clear है तो मैं अब आता हूँ कि जितनी direct selling available है उसमें से energy team जब ये सवाले मेरे लिए तो मैं आपको इसका एक सही जवाब देता हूँ अब मैं ये नहीं कहना चाहूँगा कि वो health के उपर product बनाए health की best product है, वो हम सब जानते है we already know about it बट मैं कुछ अलग बतातू मैं ध्यान से सुनना आव इसको आपको काम लगेगा, ये आपको sales में help करेगा पर आप decide करते हैं कि हमें एक networking company शुरू करने है direct selling company शुरू करने है क्यों, बोले यार बहुत पैसा है इसमें मतलब बहुत जल्दी आगे बढ़ सकते है ऐसा आजकर लोग सोचते हैं और इंडिया में बहुत अरी company शुरू भी होती है अब ये लोग क्या करते पता है ये लोग networking company बनाते है और फिर और फिर क्या होता है, मैं मानो नागे शुर सर और संजे सर तीन लोग बैट करके एक company बनाए और हम फिर सोचते हैं कि यार अब लोगों को member बनाने है अब लोगों को member बनाए तो इस पर दी norms हमें कुछ देना पड़ेगा तब जाकर के हम किसी से 200 रूपिया दो अजार या बीस अजार या दो लाख ले सकते है क्योंकि कुछ दिये बना आप किसी को member नहीं बना सकते यह नॉम से इन्हों direct selling के अभी problem देखो क्या है अब जैसे तीन लोग बैट करके जब यह company बना रहे है तो networking company बना ले तो फिर क्या करते आगे शूर सर आप हाईदराबाद से अच्छे काम करो उधर IT का कुछ खोजो ना कोई product मिल जाएगी अरे संजे सर आप सूरत से हैं देखो ना उधर कुछ अगर pen वेन कुछ production उधर textile का market और एक काम करो shirt बना वालो suit बना वालो उधर से अपने 2000 के suit बेज देंगे तो हमने एक IT product हाईदराबाद साउट से कहीं ले लिया एक गुजरात के कोई कोने से हमने एक shirt या suit ले लिया किसी को 2000 का tag दे दिया किसी को 5000 का tag दे दिया और हमने networking शुरू कर दिया और लोगों को member बनाना शुरू कर दिया ठीक है ये एक होता है है जहां पर genuine product और long term service नहीं है वहां पर दोस्तों अगर आप fuss होगे तो you are in trouble और जो बहुत बार हुआ है अगेन हम किसी की बुराई नहीं करेंगे क्योंकि ultimately सभी अच्छे इरादे से अच्छा कामी करना चाहते है तो अगेन कोई particular company की या लोगों की यहां बात नहीं हो रही है बट मैं समझा नहीं है चाहता हूं कि अब एनेजिक पर आते हैं एनेजिक का history पता है क्या है एनेजिक का history यह नहीं है कि they are you know networking company no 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 एनेजिक आप history पढ़ना एनेजिक वर्ड आया उसके पहले का भी history पढ़ना और आपको पता चलेगा they developed a product and the product इतना दमदार बनाया इतना जबर्जस्त बनाया कि फिर जब वो product को अब decide किया गया कि अगर इतना दमदार है अगर इतने लोगों को फाइदा दे सकता है इतनी research इसके उपर हो रही है तो ये product को domestic level पर घर घर तक पहुँचाना है और fastest दुनिया में पहुचाना है और अगर fastest पहुचाने तो अब कौन सा distribution का model लिया जाए ये commerce पे जाए अब उस जमाने में e commerce था ही नहीं जब energy शुरू हुआ ओके या फिर dealer distributor wholesaler में जाए अब ये बहुत slow process होता है क्योंकि हर देश में dealer distributor wholesaler बनाना बहुत slow process actually और इसलिए energy chose the process of direct sales क्योंकि इसमें दो logic थे ये fastest process है worldwide product पहुचाने का दूसरा इस product के अंदर energy को day one से ये मालूम था कि ये दुकान में जाकर खरीदने वाले चीज नहीं है it is a concept selling कि जिसको सामने वाले को समझ देना पड़ेगा knowledge देना पड़ेगा health की awareness दिनी पड़ेगी तब वो समझ पाएगा कि इस product का power क्या है क्यो इंडिया में न कपड़ा लगा कि लोग पानी चान लेते थे गरम करके पी लेते थे फिर वो zero फिर दूसरी तीसरी जो जो चीज़े आने लगी वक्त के साथ अब इन लोगों को जिन्होंने दो पांच अजार के दस अजार के ही कुछ चीज़े यूस की है पानी को filter करने के लिए उनको कैसे समझाया जाए कि यह आयोनाइजर क्या है मैं अगया नाम नहीं ले रहा बट मेरे ऐसे चार रिश्तिदार में बोल सकता हूं अभी भी घर में नल का पानी पीते हैं पता नहीं कौन से एहमदबा चेहर में या गाउं में और अभी कोरोना में हालत हस्पताल का चार लाख रुपिया खर्च कर चुके है तो कम बजारा है बट एन्वेस कमिंग बैक तो पॉइंट सो वाई एनजिक बिकॉस बेज दी प्रोड़क्ट वो दमदार है डिस्ट्रिबुशन मॉडल सिर्फ दिरेक्ट सेलिंग का है इस नॉत अने नेट्वर्किंग कंपनी म लाद्वर्किंग